दोस्तों एक बार फिर से आप सभी लोगों का uppcl je electrical की प्रिपरेशन में ताबड़तोड़ स्वागत है। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि uppcl je का अब exam date आने वाला है और आप लोग तैयारी में जुड़ गए हैं। मेरे भाई यहाँ पर छोटे से vedio को बताने का टारगेट सिर्फ ये था, कंपटीशन वाला जो दोस्तों आप लोग पढ़ते हो बार बार भूल जाता है। दोस्तों मैं इसी को आज कहानी की तरह बताऊंगा और कभी नहीं भूलेगा। दोस्तों यहाँ पर sine wave, वेव दोस्तों कई प्रकार के होते हैं, sine wave, full wave rectifier sine wave, half wave sine wave rectifier, ठीक मेरे भाई। उसके बाद जो है rectangular wave और triangular wave के बारे में हम लोग करेंगे ताबड़तोड़ रिवीजन। और दोस्तों हम लोग क्या करने वाले हैं, इसका इन सभी वेवों का RMS value, average value और form factor, peak factor के बारे में कि इसका मान क्या होता है, क्या होता है मेरे भाई। आप लोगों को कुछ याद रहता है, कुछ भूल जाता है, लेकिन मेरे भाई आज के बाद आप लोगों को हम भूलने नहीं देंगे, इस जन्म में तो बिल्कुल नहीं भूलने देंगे। भूल गए तो दोस्तों, भूल गए तो कम से कम पेपर भर तो हम भूलने नहीं देंगे, ये मेरी गारंटी है। बस दोस्तों ये कहानी की तरफ पूरा ये बात सुन लीजिए, आप लोगों को नहीं भूलेगा, ठीक है। देखो मेरे भाई यहाँ पर sine wave और full wave rectifier जो है ना, ठीक है, इन दोनों को हम बोल देते हैं कि ये दोनों क्या लैला मजनू की तरह व्यवहार करते हैं। लैला मजनू है, प्यार मोहब्बत का खेल है, ठीक है मेरे भाई। कहने का मतलब ये है, ये कहता है कि जो तुम मान रहोगे, जो तुम्हारा जो मान रहेगा वही मेरा मान रहेगा, हम दोनों साथ साथ रहेंगे। कहने का मतलब ये है मेरे भाई, आप लोगों को याद करवाने का ट्रिक है। पहले मुझे आप ये बताइए कि RMS value का मान होता क्या है, सूत्र क्या होता है, बताइए दोस्तों। जवाब यही आएगा कि RMS equal to होता है I am by root two होता है, यही ना होता है। चाहे आप करंट का लीजिए चाहे वोल्टेज का लीजिए, तो यहाँ पर करंट का ले रहे हैं, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर लिखोगे I R M S equal to ये होता है। धीरे धीरे दोस्तों हम लोग सब समझ जाएंगे। और दोस्तों इसको हम लोग जो है कहते हैं zero point seven zero seven कहते हैं, ठीक है, I am. तो ये full wave rectifier वाला जो sine wave का है वो मुस्कुरा रहा है, अरे जब तुम आ गए तो वही तो मेरा मान रहेगा भैया, ठीक है। तो यहाँ पर full wave rectifier के लिए क्या होगा मेरे भाई, यही मान होगा, ठीक है, यही मान आप लोग याद कर लीजिएगा, ठीक है। याद नहीं करना है, बस दिमाग में बैठाना है कि sine wave लैला हो गई तो ये मजनू हो गया, पूरा सेम टू सेम उतरेगा, ध्यान दीजिएगा। अब देखो उसके बाद जो है average value क्या होगा, तो I average का मान क्या होगा मेरे भाई, जवाब यही आएगा कि I am by, ठीक है, पाई बाई टू होता है, या इसको हम लोग कह सकते हैं two I am by pi, ठीक है। और जब हम लोग इसको सॉल्व करते हैं ना तो इसका मान आता है जीरो पॉइंट सिक्स, ठीक है, थ्री सिक्स होता है और हो जाएगा I am. इतना बात मेरे भाई आप लोगों को पता है, पता है? हाँ, तब full wave rectifier sine wave के लिए भी average value का मान दोस्तों क्या होगा, जल्दी बोलो। अरे भैया मुँह से बोलो, 0.636 होगा इंटू I am, ठीक है ना मेरे भाई, I am का होगा। अच्छा, अब बात करते हैं form factor का, के एफ का मान क्या होगा। देख मेरे भाई, sine wave के लिए 1.11 होता है, तो इसके लिए भी होगा वही मान 1.11, ठीक है। लेकिन मामला ये फंसता है मेरे भाई, कभी-कभी पूछ देता है कि form factor का सूत्र क्या होता है, सूत्र में पूछ देता है, तब क्या करोगे? तब दोस्तों आप लोगों को याद करना होगा ना। तो यहाँ पर form factor इक्वल टू होता है RMS value, ठीक है, RMS value, और दोस्तों अपान में क्या होता है, बोलिए, पढ़ते हो ना मेरे भाई, जवाब दो, जवाब हो जाएगा मेरे भाई average value, ठीक है, average value, ठीक है, पूरा लिख लीजिएगा, ये होता है। जब इन दोनों का जब मान जब भरेंगे ना तो यही आएगा, ठीक है। अच्छा, अब बात करते हैं peak factor का, केपी का मान क्या होता है। तो केपी का दोस्तों जो मान जो होता है, ध्यान देना, देखो केपी मतलब दोस्तों पीक वाला होता है, पीक माने मैक्सिमम, तो यहाँ पर बोलना मैक्सिमम, ठीक है, मैक्सिमम वैल्यू होता है, तब जाके होता है भैया RMS value, अपान में RMS value. और दोस्तों जब हम लोग इसका मान जब भरेंगे ना तो यहाँ पर केपी का मान आता है, बोलो 1.414 होता है ना, ये होता है। अच्छा, तो full wave rectifier के लिए भी क्या होगा मेरे भाई, यही होगा 1.414, ठीक है, ये हो जाएगा। अब ध्यान देना, आप लोगों को सिर्फ एक याद करना है, sine wave वाला, दिमाग में बैठाओ कि sine wave वाला तो हम लोग बचपन में नहीं, डिप्लोमा फर्स्ट ईयर में पढ़े हैं। दोस्तों आप लोग टेक्निकल के छात्र हो, स्टूडेंट हो, और आप लोग जानते हो। देख मेरे भाई, ये तो पूरा आप लोग याद कर लोगे, दिमाग में पूरा बैठ गया होगा। अब बात करते हैं half wave rectifier की, ठीक है, sine wave के लिए। अब मेरे भाई हाफ वेव के लिए क्या होगा, तो ध्यान दो, पहले इसको पढ़ने से पहले हम आपको बता देना, इसमें सबसे सीधा ब-, पता है कौन है, सबसे सीधा कौन है बताइए, कौन सा वेव है? दोस्तों जवाब हो जाएगा सबसे सीधा जो है ना rectangular wave है, ये वेव है। अच्छा दोस्तों, हम ये बात क्यों बोले हैं, इसके पीछे राज है कि ताकि आपके दिमाग में ये बात घुस जाए कि rectangular wave जो होता है सबसे सीधा होता है, नो लफड़ा, किसी से कोई दिक्कत नहीं है। कहने का मतलब मेरे भाई ये है कि लफड़ा पैदा नहीं करता है, लड़ाई झगड़ा नहीं करेगा, सबसे सीधा है। देख मेरे भाई यहाँ पर, ठीक है, I R M S का जो मान होगा, ठीक है, मैक्सिमम मान, मान के क्या होगा, इक्वल होगा। अच्छा और आई एवरेज का भी जो मान होगा ना वो भी I am के इक्वल होगा। अरे कितना सीधा है। और दोस्तों के एफ का भी जो मान जो होगा वन होगा, अरे बहुत सीधा है। और दोस्तों के पी का भी जो मान है ना, इसका भी मान वन होगा। अब बताओ इससे सीधा कोई है? टेढ़ा कौन है? ठीक है दोस्तों, कोई टेढ़ा नहीं है। यदि कोई टेढ़ा आ गया ना तो टेढ़ा है पर मेरा है दोस्तों, उसको हम लोग बनाएंगे। अब देखो यहाँ पर अब बात करते हैं हाफ वेव के लिए। देखो मेरे भाई, तो यहाँ पर ध्यान देना, यहाँ पर ये देखो हाफ है ना, हाफ है, तो हाफ वाला जो है फुल वेव से कहता है कि अरे यार तुम्हारे में I am by root two है, रूट टू है, रुको तुम्हारे रूट टू को हम जो है, रूट टू को हम गायब करेंगे। गायब करोगे दोस्तों, यहाँ पर I am by two हो जाएगा। कहने का मतलब ये है मेरे भाई कि यहाँ पर रूट टू का भाग देते हैं, तो यहाँ पर दोस्तों जवाब क्या हो जाएगा, I am by two. ये हाफ वाला बोलता है कि हम रूट टू का भाग देंगे, कुल मिला जुला के मेरे भाई I am by two लिखना। और देखो वन बाई टू मतलब एक का आधा क्या होगा, जल्दी बोलो, जीरो पॉइंट फाइव होगा और हो जाएगा I am. इतना बताया। अब देखो हाफ वेव वाला जो है फुल वेव से कहता है कि तुम्हारा मान क्या है, देखो two I M by pi है ना, ये, ये मान है ना, यही मान इसका भी तो है मेरे भाई। तो यहाँ पे कहता है कि तुम्हारे में जो दो जो दिखाई दे रहा है ना, उसको हम गोली से उड़ा देंगे, हटाओ नहीं तो। तो यहाँ पे दोस्तों हो जाएगा I am by पाई। कहने का मतलब ये मेरे भाई कि यहाँ पर हाफ वेव sine wave के लिए दोस्तों क्या होगा रेक्टिफायर के लिए, ठीक है, average value का मान I am by पाई होगा। और दोस्तों जब हम जब हम लोग इसका भाग देते हैं ना, तो बताइए इसका भाग देने पर मान क्या आएगा, बताइए, आप लोग पढ़ते हैं ना दोस्तों। यहाँ पर जवाब हो जाएगा zero point three eight one होगा, ठीक, zero point three one eight one होगा, ठीक है। आप लोग भाग दे लीजिएगा, नहीं तो मेरे भाई इतना भी सही है, इंटू I am भी होगा ना। अच्छा, अब देखो इसके बाद के एफ आता है और के पी आता है। देख मेरे भाई के एफ और के पी आता है। अब समस्या हुआ, अब इसको कैसे याद करें, यदि हम लोग फार्मूले पे भरेंगे तो मान निकाल लेंगे, लेकिन मेरे भाई uppcl je की एग्जाम की आप तैयारी करने जा रहे हो, एग्जाम में बैठे हो, exam date आ गया है, एग्जाम में पेपर दे रहे हो, तो वहाँ पे भाग दोगे नहीं, वहाँ पे दोस्तों ताबड़तोड़ लगाओगे कि भैया इसका मान होगा वन पॉइंट फाइव सेवन होगा, ठीक है, ये मान होगा। और केपी का जो मान जो होता है मेरे भाई, ये नहीं भूलोगे, ये नहीं भूलोगे। कैसे नहीं भूलोगे, देखो ये हाफ है, हाफ माने क्या, पागल है, सबसे अधिक पागल है, हाफ है मतलब सबसे अधिक है दोस्तों, इसका मान दो होगा। और ये बात ध्यान देना, सबसे अधिक हम इसलिए बोले हैं क्योंकि केपी का मान जो है ना, सभी वेवों में से क्या होता है, सभी क्या होता है दोस्तों, सबसे अधिक होता है, सबसे अधिक होता है। इतना बात आ गया। अब देखो आप लोग जो है sine wave भी निकाल लिए, फुल वेव का भी हो गया, हाफ वेव का भी हो गया, और ये बेचारा क्या सबसे सीधा है rectangular wave, इसका भी हो गया। अब बच गया triangular wave का। अब बताओ कैसे पढ़ेंगे। देख मेरे भाई, इसका I RMS जो होता है, जरा तुलना करो कि अरे यार इसका देखो I M by root two है, I M by root two है ना, रुको हम कर देते हैं I am by root, जल्दी बोलो थ्री कर देते हैं। क्या कर देंगे मेरे भैया, थ्री कर देते हैं। तो ध्यान देना, तो इसका मान जो आता है जीरो पॉइंट फाइव, ठीक है, फाइव सेवन एट होता है, और हो जाएगा दोस्तों I am हो जाएगा, I am, ठीक है, इतना भी सही है, ठीक है, लेकिन इसका मान ये होगा। दिमाग में बैठाना है, क्या बैठाना है, I M by root two नहीं, triangular wave के लिए हो रहा है ना, रूट थ्री कर देंगे। अब ध्यान देना मेरे भाई, इसके बाद यहाँ पर क्या होगा, ठीक है, ये वाला average value का मान, average value का मान क्या होगा triangular wave के लिए, अब बताओ। तो triangular wave जो होता है एवरेज के लिए क्या करेंगे, बस इसके बगल में जाना, किसके बगल में भैया, ये जाता है घूमते फिरते जाता है कहाँ, half wave rectifier के RMS मान के पास जाता है। कौन भैया, जल्दी बोलो। triangular wave का average value जो होता है मान, वो जाता है मिलने, मुलाकात करने किससे, half wave rectifier के, ठीक है, RMS value से। कहने का मतलब ये है कि सेम टू सेम जो है दोस्ती हो जाती है, और इसका मान दोस्तों हो जाता है, ठीक है, I am by, ठीक है, I am by two मतलब जीरो पॉइंट फाइव, आधा होता है I am का, हो गया। और बचता है मान दोस्तों के एफ का मान क्या होगा, के पी का मान क्या होगा, ठीक है दोस्तों, इसको याद कर लीजिएगा, एक सोलह एक अठहत्तर। अरे ये क्या बोल दिए, गलत है, रुकिए रुकिए बता रहे पूरा बात। एक सोलह एक अठहत्तर मतलब वन पॉइंट लगा दो, वन पॉइंट लगा दो, हो गया one point one six one point seven eight. तो एक सोलह एक अठहत्तर भैया किसका मान है, triangular wave का मान है, किसके लिए, के एफ और के पी का मान है। अब बताओ मेरे भाई, इतना सारी बात हो गई, आशा करते हैं कि आप लोगों को आ रहा होगा। बस मेरे भाई सिर्फ एक मिनट, सिर्फ एक मिनट जो है और देख लीजिए, और मेरे साथ साथ जो है ताबड़तोड़ बोलिएगा, ठीक है। उसके बाद जो है यदि आपका मन करेगा तो आप लोग जिनसे दिन रात जो बातें जो करते हो ना, दोस्तों से और लोग जो आपके के करीबी पूरा हैं, उनको यह वीडियो शेयर कर दीजिएगा। मेरे भाई आप लोग सपोर्ट नहीं करोगे तो कौन करेगा, ठीक है। मुझे पता है आप लोग सपोर्ट करोगे, क्योंकि दोस्तों हमारा चैनल जो है अभी नया है और आप लोग सपोर्ट करेंगे। देख मेरे भाई, sine wave और full wave rectifier के लिए क्या होगा, सभी मान एक ही होता है। तो ये वाला तुम लोग फर्स्ट ईयर में पढ़े हो, आप लोग क्या हो, पढ़े हो मेरे भाई, पढ़े हो ac theory में। अच्छा, तो वही मान ये वाला हो जाएगा। हाफ वेव के लिए क्या होगा, RMS मान जो कहता है full wave से, हम तुम्हारे रूट टू में जो है रूट टू जो दिखाई दे रहा है उसको हटा दो तो हट जाएगा, या भाग दे देना तो ये आ जाएगा मान। और average value जो कहता है full wave से, क्या कहता है कि जो तुम्हारा जो दो जो दिखाई दे रहा है ना उसको हटा दो, गोली मार दो, ठीक है, हो जाएगा। बाकी दोस्तों ये के एफ के पी का मान, हाँ के पी वाला याद रखना कि सबसे अधिक होता है हाफ वेव के लिए। अब देख मेरे भाई, rectangular wave जो है क्या होता है, सबसे सीधा होता है, सीधा होता है। तो ये मान आप लोग जो है याद कर लोगे कि I R M S equal to I M, average equal to भी क्या होगा I am, और के एफ का मान वन और के पी का भी मान वन होगा, ठीक है मेरे भाई। अब देखो triangular wave के लिए क्या होगा, सब लोग जो है रूट टू का डिवाइड कर रहे थे I am में, RMS जब निकालना था, लेकिन इसने जो है रूट थ्री का डिवाइड किया और ये हो जाएगा zero point five seven eight. ये भूलेगा तो आप लोग जो है हर का परिमेयकरण करके ना रूट थ्री का मान भर के निकाल लीजिएगा, यदि भूल गया तो एग्जाम में, वैसे आप लोग जो है इसको याद कीजिएगा, ठीक है ना। अब देख मेरे भाई, और ध्यान देना, क्या ध्यान देना मेरे भाई, कि triangular wave जो होता है वह एवरेज का जो मान जो होता है ना वो जाता है किससे मिलने, जल्दी बोलो, हाफ वेव वाले से मिलने जाता है, किसके, RMS value से मिलने जाता है। अच्छा, मतलब दोनों इक्वल होते हैं, दोनों इक्वल होते हैं। और के एफ का मान जो होता है एक सोलह, के पी का मान एक अठहत्तर, मतलब one point one six, one point seven eight. मेरे भाई ये छोटा सा वीडियो अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा, ठीक है दोस्तों। आपके लिए हम लोग जो है uppcl je question paper को भी बना रहे हैं, जिसमें टेक्निकल और नॉन टेक्निकल दोनों प्रश्न होते हैं, ताबड़तोड़ होते हैं, ठीक है दोस्तों। आज के लिए बस इतना ही, आपका दिन शुभ, धन्यवाद, थैंक्स फॉर वॉचिंग।